नमस्कार, खबर ठिकाना में आपका स्वागत है। मैं हूं सुष्मिता सिंह। मशहूर ताज की कहानी तो बच्चे बच्चे ने सुनी है, पर आपने काले ताज की कहानी ना ही सुनी होगी और ना ही देखी होगी। काला ताज जो आज तक सिर्फ एक रहस्य बनकर रह गया। जी हां, आपको बता दें कि ये राज है मशहूर बादशाह शाहजहां का, जिन्होंने सात अजूबों में से एक अजूबे को भारत में स्थित किया। आपको बता दें कि औरंगजेब अगर अपने पिता की दिली इच्छा पूरी कर पाता तो ताज में अकेले मुमताज की ही कब्र होती और पीछे kala taj mahal भी होता। क्या है ये पूरी कहानी आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करना, लाइक करना ना भूलें। आप अपने कमेंट्स भी हमें कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट्स के जरिए भेज सकते हैं। वास्तुकला और सुंदरता के नज़रिए से ताजमहल इनमें सबसे खूबसूरत माना जाता है, क्योंकि इसे सफ़ेद संगमरमर के पत्थरों से बनाया गया था। लेकिन ताजमहल के बनने के बाद शाहजहां खुद इस महल के इतने कायल हो गए कि उन्होंने अपने लिए ऐसा ही एक महल बनाने की इच्छा जाहिर की, जहां पर उन्हें उनकी मृत्यु के बाद दफनाया जाए। लेकिन शाहजहां की ख्वाहिश ये भी थी कि वो महल सफ़ेद नहीं बल्कि काले पत्थरों से बना हो, यानी कि वो एक kala taj mahal चाहते थे। kala taj mahal को लेकर आपने भी कई किस्से हो सकता है सुने होंगे, लेकिन असल में kala taj mahal यानी कि ब्लैक ताजमहल का रहस्य क्या है और ये क्यों नहीं बन पाया, इसके पीछे की वजह बहुत कम लोग जानते हैं। जानकारों की अगर माने तो काले ताजमहल से जुड़ी कहानियों के अनुसार औरंगजेब शाहजहां के चार बेटों में सबसे छोटा बेटा था, जिसकी सत्ता के लालच ने उसे परिवार के ही विरुद्ध कर दिया था। औरंगजेब ने सत्ता के लिए अपने पिता शाहजहां तक को कैद कर लिया था और कई सालों तक उसे जेल में बंद रखा, लेकिन 22 जनवरी 1666 को शाहजहां की मृत्यु हो गई। औरंगजेब ने भले ही शाहजहां को कैद किया था, लेकिन थे तो वो उसके पिता ही। औरंगजेब को इस्लाम के अनुसार पूरी रस्मों के साथ उनके शव को कब्र में दफनाना था। सब तैयारी चल रही थी, तभी औरंगजेब को शाहजहां की मृत्यु से संबंधित वसीयत पढ़कर सुनाई गई, जिसमें काले ताजमहल का जिक्र करते हुए शाहजहां के कब्र को वहां पर दफनाने की बात कही गई थी। औरंगजेब को kala taj mahal बनाने में कोई दिलचस्पी नहीं थी, क्योंकि mugal सल्तनत पर हो रहे हमलों में शाही खजाना खाली होता जा रहा था और अगर औरंगजेब kala taj mahal बनाता तो उसे उतना ही भव्य बनाना पड़ता जितना कि उसके पिता ने उसकी मां के लिए बनवाया था, और इस सबसे शाही खजाने से धन की बर्बादी होती। इसके अलावा औरंगजेब धार्मिक क्रियाओं में भी कोई दिलचस्पी नहीं रखता था, जिस वजह से इतना भव्य मकबरा बनाना उसके लिए बिल्कुल फिजूल खर्ची था।
जिस वजह से औरंगज़ेब ने इस्लाम के कुछ कायदों का हवाला देते हुए शाहजहां का मकबरा ताजमहल के पास ही बनवा दिया और काले ताजमहल का राज पूरी तरीके से वसीयत के साथ ही दफन हो गया। औरंगज़ेब ने kala taj mahal क्यों नहीं बनवाया, इसकी शायद ये वजह भी हो सकती है कि उसके अपने वालिद के लिए नफ़रत उन्हें कैद करने के बाद भी ख़त्म नहीं हुई थी। पर जो भी हो, kala taj mahal बन जाता तो शायद एक पिता और बेटे के बीच के प्रेम को भी अमर कर देता। तो इस कहानी के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट्स के ज़रिए बताना ना भूलिएगा। हमारे चैनल को देखते रहिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। फिलहाल हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।